जय श्री हरि vishnu. यावत् स्वस्थम इदं शरीरम रुजम यावच्च दूरे जरा यावच्चे इंद्रिय शक्तिर प्रतिहता यावत् क्षयो नायुष आत्मश्रेयसी ताव देव विदुषा कार्य प्रयत्नो महान संदीप्ते भवने तु कूप खननम प्रत्युद्यमः कीदृशः। अर्थात जब तक कि यह शरीर स्वस्थ है, वृद्धावस्था का आक्रमण नहीं हुआ है, इंद्रियों की शक्ति क्षीण नहीं हुई है और आयु भी ढली नहीं है, तभी तक विद्वान को आत्म कल्याण के लिए प्रयत्न कर लेना चाहिए। नहीं तो घर में आग लग जाने पर कुआं खोदने का प्रयत्न करने से क्या लाभ होगा। अतः समय रहते हुए ही सभी कार्य पूर्ण करने की चेष्टा करनी चाहिए, जिससे कल्याण हो सकता है। आप सभी दर्शकों का हमारे YouTube channel digital Mahatma पर हार्दिक अभिनन्दन और स्वागत है। हमारे सनातनी धर्म शास्त्रों में वर्णित दिव्य ज्ञान के माध्यम से कल्याण ही कल्याण श्रृंखला के अंतर्गत अपनी इस प्रस्तुति में हम आपको जीवन में सफलता के 25 सूत्रों के बारे में जानकारी देने का प्रयास कर रहे हैं। हमारी यह प्रस्तुति 5-5 सूत्रों में विभक्त होगी और प्रत्येक भाग में 5 सूत्र होंगे। तो आज जानिए पहले 5 सफलता के सूत्र। वास्तव में हर मनुष्य अपने जीवन में सफल होना चाहता है, कुछ मान सम्मान, उपलब्धि और प्रतिष्ठा पाना चाहता है, लेकिन सही नियमों और सूत्रों के अभाव में उसे सफलता मिलना मुश्किल होता है। अतः जीवन में सफलता पाने के लिए कुछ सूत्र हैं जिन्हें अपनाकर वह अपने जीवन में सफल हो सकता है। उनमें से सबसे पहले आता है जीवन का उद्देश्य। सबसे पहले अपने जीवन का उद्देश्य निर्धारित करें, क्योंकि उद्देश्य के बिना व्यक्ति का जीवन कोई महत्व नहीं रखता और वह ऐसे ही है जैसे बिना पतवार के नाव। मनुष्य का जीवन यूं ही जीने के लिए नहीं हुआ है, यह तो कुछ करने के लिए हुआ है जिससे मरने के बाद भी लोग उसको याद करते रहें। जीवन का उद्देश्य निश्चित करके उसकी पूर्ति हेतु सावधानी पूर्वक कार्य करना अत्यंत आवश्यक है। दूसरा है नित्य प्रभु स्मरण। हमें नित्य ही भगवान का ध्यान करना चाहिए। अतः प्रतिदिन प्रार्थना, स्तुति, प्रभु के ध्यान के लिए कुछ समय अर्थात कम से कम आधा घंटा अवश्य निकालें।
प्रतिदिन कार्य आरंभ करने से पूर्व माता पिता और गुरु को नित्य प्रणाम करें, क्योंकि प्रभु की कृपा एवं पूज्य जनों के आशीर्वाद से ही हर क्षेत्र में सफलता प्राप्त हो सकती है। तीसरा है अपने काम की श्रेष्ठता। अक्सर ऐसा होता है कि जो जिस काम को करता है वह उस काम में खुश नहीं होता। नौकरी वाले को व्यवसाय में तथा व्यवसाय वाले को नौकरी में अधिक लाभ दिखाई देता है। नौकरी वाले को जीवन पराधीन लगता है। व्यापारी को जीवन में घाटे की चिंता रहती है और दुकान में कार्य के लिए समय भी अधिक देना पड़ता है। किसान को लगता है कि खेती से आय कम होती है तथा मेहनत ज्यादा करनी पड़ती है। इस तरह सभी को अपने अपने कार्य में असंतोष महसूस होता है। किंतु यदि आप पूरे जीवन में खुशी चाहते हैं तो अपने काम से प्यार करें, अपने कार्य को ही श्रेष्ठ मानें, क्योंकि हमारा कार्य ही हमारा कर्म है और कर्म ही पूजा है। चौथा है कर्तव्य पालन। माता पिता के प्रति, भाई के प्रति, पत्नी के प्रति, मित्र के प्रति अथवा बच्चों के प्रति हमारे क्या कर्तव्य हैं, यह जानना तथा उस पर आचरण करना बुद्धिमानी है, क्योंकि यह जीवन को सुखमय बनाने के लिए विशेष महत्वपूर्ण है। रामायण हमें कर्तव्य पालन की शिक्षा देती है कि जिसको वचन दें उसे अवश्य पूरा करें, क्योंकि वचन पालन से ही समाज में आपकी विश्वसनीयता बढ़ती है। आपकी प्रतिष्ठा बढ़ेगी तो आपकी उन्नति को कोई भी नहीं रोक सकता। अतः सदा प्रयत्न पूर्वक मन, वचन और कर्म से अपने कर्तव्य को पूरा करना चाहिए। पांचवा है समय का सदुपयोग। समय का सदुपयोग प्रत्येक कार्य को समय पर पूर्ण करके किया जा सकता है। जिस कार्य को करें पहले उसे पूरा करें और उसके बाद दूसरा कार्य प्रारंभ करें। कार्यालय में, समारोह में और यात्रा आदि के लिए निश्चित समय पर पहुंचकर समय की पाबंदी का ध्यान रखना ही सफलता की निशानी है। आलस्य या व्यर्थ की बातों में समय का दुरुपयोग होता है। कहते हैं कि बीता हुआ समय कभी वापस नहीं आता है, अतः समय बर्बाद नहीं करना चाहिए। अपने वर्तमान समय को इतना सुंदर बना लो कि इन सुनहरे दिनों को कभी भुला न सको। तो यह थी जीवन में सफलता के 25 सूत्रों में से पहले 5 सूत्रों के बारे में एक छोटी सी जानकारी। अपनी अगली प्रस्तुति में हम आपको सफलता के अगले 5 सूत्रों के बारे में जानकारी देने का प्रयास करेंगे।
हम आशा करते हैं कि आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने का कष्ट करें। अगर आपने हमारा चैनल पहले से ही सब्सक्राइब कर रखा है तो इसके लिए हम हृदय की अनंत गहराइयों से आपका कोटि कोटि धन्यवाद करते हैं। अपनी अगली प्रस्तुति में हम आपको एक नई जानकारी देने का प्रयास करेंगे। एक बार फिर से आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।